मैं एक मर्द हूँ मेरा एक सवाल है क्या मेरी मा बहने सिर्फ मेरा अभिमान है आज के इस युग में जहां मनुष्य इतना बलवान है क्या छूट गए है संस्कार हमारे कि हवस के सामने सब इतने लाचार है राम के उस राज्य की मर्यादा आपको याद है सीता के लिए जिस हद तक गए क्या उसके तनिक भी आप पास है अरे इश्क में तो दुनिया डूब गई आप क्या कर लेंगे हुजूर कीड़ा नहीं ये रोग है लग जाए तो फिजूल ना लगे तो फिजूल और ये जो कई लोग ऐसे होते ना जो मतलब लव स्टोरी एंड नहीं हो पाती है वो दरवाजे पे पहुँचके क्लाइमाक्स हो जाता है उनके लिए कुछ लिखा था कि लोग कह रहे थे हमने महबबत उनसे यूही कर ली जब वो गुमरा अफवा हमारे रूबरू आई तो वो कसीदे हमारे इश्क के ही पढ़ रही थी अच्छ इंडिया की जो प्लेज हम स्कूल में पढ़ते थे थे ना इंडिया इस मा कंट्री ओल इंडियन सामा ब्रदर्स और सिस्टर्स इस लाइन पर और इंडियन सामा ब्रदर्स और सिस्टर पर हम सबने खुब मस्ती की होगी लेकिन जब वो मस्ती असल में इतनी घिनोनी हो जाना तो फिर वो मस्ती नहीं रह जाती तो कुछ सवाल है मेरे उनके जवाब मिले तो ज़रू बताईएगा मैं एक मर्द हूँ मेरा एक सवाल है क्या मेरी माँ बहने सिर्फ मेरा अभिमान है आज के इस युग में जहां मनुष्य इतना बलवान है क्या छूट गए है संसकार हमारे कि हवस के सामने सब इतने लाचार है हिंद की ये धर्ती तो पुराणों का व्याख्या करती है हिंद की ये धर्ती तो ग्रंथों का उलाना देती है कहां गए वो पाखंडी प्रचारक क्या अभी भ्यून की नीद नहीं तूटी है सीता के लिए जिस हद तक गए क्या उसके तनिक भी आप पास है विजय दश्मी पर चाव से पुतले तमाम जलाते हो क्या कभी सोचा है कि आओ आओ इस कुंठित मानसिक्ता को जड़ से मिटाते हैं घर से निकलने से पहले मेरी मा बहने हजार बार सोचती हैं क्या इतना दूशित है समाज मेरा भ्रिकुटी ताने मुठी भीचे वो सरे रा यही सोचती है स्त्री तो स्वयम देवी का अवतार होती है क्या जरूरी है वो चंडी बने तभी उसको सम्मान मिलता है शपत है जो देश की नहित उसमें ये भाव है देश का हर पुरुष महिला भाई बहन समान है एक मचली से ताल एक मचली से ताल कुछ नामुरादों से पूरा संसार शर्मसार है क्या हमें इतनी भी ललक नहीं कि कर पाएं अपनी माताओं और बहनों का सम्मान है मैं, मैं एक मर्द हूँ, मेरे चंद ये सवाल है क्या इतने गिर चुके हैं हम कि भूल गए मा बहन का करना सम्मान है तैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिए